नमस्कार, मैं विनीता और आप देख रहे हैं India top doctor dot com. Kidney को रखना है लंबी उम्र तक हेल्दी और निरोगी, तो आज ही इन चीज़ों को फॉलो करें। अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही हमारे Facebook पेज को लाइक करना ना भूलें। जीवन शैली में लाएं ये चार बदलाव, किडनी रहेगी हेल्दी। हम सभी प्रतिदिन कुछ न कुछ ऐसा करते हैं जिसका नकारात्मक असर हमारे शरीर के विभिन्न अंगों पर पड़ता है। यदि बात की जाए किडनी की, तो यह शरीर का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है। यह शरीर में मौजूद टॉक्सिक पदार्थ को मूत्र के जरिए बाहर निकालता है। दिल के जरिए पंप होकर किडनी में पहुंचाने वाला खून में मौजूद विश्लेषित तत्वों को भी किडनी छानती है। इससे रक्त साफ होता है। कई बार हमारी कुछ गलत आदतें, खराब खान-पान, जीवन शैली के कारण किडनी में पथरी, इन्फेक्शन आदि समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। किडनी को निरोगी रखने के लिए रहें फिजिकल एक्टिव। यदि आप खुद को फिजिकल एक्टिव रखेंगे तो आप न सिर्फ किडनी को बल्कि पूरे संपूर्ण शरीर के कई अंगों को स्वस्थ रख सकते हैं। एक्सरसाइज नहीं करते तो 30 मिनट जरूर करें। वजन अधिक है तो इसे कम करें। किसी भी तरह से फिजिकल एक्टिविटी जरूर करें, जैसे कि योगा, व्यायाम, एरोबिक्स, रनिंग, जॉगिंग। एक्सरसाइज करने से किडनी स्ट्रांग रहती है। किडनी रहेगी स्वस्थ जब लेंगे पर्याप्त तरल पदार्थ। यदि आप चाहते हैं कि आपकी दोनों किडनियां लंबी उम्र तक सही तरीके से काम करती रहें तो इसके लिए आपको लिक्विड का सेवन अधिक करना है। प्रतिदिन तीन लीटर पानी पिएं ताकि शरीर में बनने वाले टॉक्सिक पदार्थ मूत्र के जरिए बाहर निकल जाए। तरल पदार्थ लेने से शरीर हाइड्रेटेड भी रहता है तथा उन फलों से तैयार जूस का सेवन करें जो किडनी के लिए बहुत अच्छे होते हैं। पौष्टिक आहार लें, किडनी रहेगी हेल्दी। आप सप्ताह में चार दिन बाहर का खाना खाते हैं, उनमें न तो कोई हरी सब्जी शामिल होती है और न ही अनाज। फल पोषक तत्वों को किडनी पर इसका नकारात्मक असर पड़ेगा। जिन लोगों को डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है, उन्हें जरा सी लापरवाही बरतने से किडनी की समस्या हो सकती है। किडनी का रूटीन चेकअप जरूर करवाएं। कुछ लोग तीन चार साल तक अपना फुल बॉडी चेकअप नहीं करवाते हैं और जब शरीर में कुछ लक्षण, दर्द, समस्या नजर आती है तब जाते हैं डॉक्टर के पास। ऐसा आप ना करें, खासकर पैंतीस की उम्र पार करने के बाद किडनी में कब क्या समस्या हो जाए आपको पता नहीं चलेगा, इसलिए रेगुलर चेकअप जरूर करवाएं। हमें उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। जल्द मिलेंगे कुछ ऐसी ही जानकारियों के साथ। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ हमारा Facebook पेज को भी लाइक करें। धन्यवाद।